जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कार्तिक मास का पावन समय चल रहा है और इस कार्तिक मास में जितना भी हम भगवान की भक्ति करते हैं, भगवान की पूजा आराधना करते हैं, अन्य महीनों की अपेक्षा इस कार्तिक के महीने में बहुत ज़्यादा पुण्य फल मिल जाता है। इसलिए कार्तिक मास में विशेष रूप से भगवान की अधिक से अधिक भक्ति करने का प्रयास करना चाहिए। तो कार्तिक मास महात्म्य के तेरहवें अध्याय की कथा आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं, जो कि इस प्रकार है। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय, बोल कार्तिक मास महात्म्य की जय। देवऋषि नारद जी राजा पृथु से आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं, जिस समय मैं भगवान के दर्शन हेतु जलंधर की नगरी में पहुंचा तो उस समय दानवेंद्र जलंधर ने विधि पूर्वक मेरा पूजन करके हंसकर कहा कि हे ब्राह्मण, आप कहाँ से आए हैं? आप तो त्रिलोकी भर में भ्रमण करते हैं, आपने कहीं पर कुछ देखा है क्या? हे मुनिवर, आप यहाँ किस लिए आए हैं? अपने आने का कारण बताने की कृपा कीजिए। आज जलंधर दैत्य के इन वचनों को सुनकर देवऋषि नारद जी कहने लगे हैं कि हे संपूर्ण दैत्यों तथा दानवों के अधिपति, हे जलंधर, तुम धन्य हो। हे सर्वलोकेश, तुम ही सारे रत्नों का उपभोग करने योग्य हो। मेरे आने का कारण सुनो। मैं जिस निमित्त से यहाँ आया हूँ, मैं वह सब कह रहा हूँ। मैं अपनी इच्छा से कैलाश पर्वत पर गया था, जो दस हजार योजन विस्तार वाला कल्प वृक्ष के महान वन से युक्त, सैकड़ों कामधेनुओं से समन्वित, चिंतामणि से प्रकाशित, संपूर्ण रूप से स्वर्णमय, दिव्य तथा सभी प्रकार की अद्भुत वस्तुओं से सुशोभित हो रहा था। वहां पर मैंने पार्वती जी के साथ बैठे हुए गौर वर्ण, सर्वांग सुंदर, त्रिनेत्र और चंद्रमा को मस्तक पर धारण किए हुए भगवान शिव को देखा। महान आश्चर्य से परिपूर्ण उसके लाश को देखकर मैंने अपने मन में विचार किया कि त्रिलोकी में कहीं कोई ऐसी समृद्धि है अथवा नहीं। हे दैत्येंद्र, उसी समय मुझे तुम्हारी समृद्धि का स्मरण हुआ और उसी को देखने की इच्छा से मैं तुम्हारे पास यहाँ आया हूँ। आज देवऋषि नारद जी के इन वचनों को सुनकर जलंधर दैत्य ने बड़े आदर के साथ उन्हें अपनी सारी समृद्धि दिखाई है। उस समय देवगणों का कार्य सिद्ध करने वाले वे महात्मा नारद जी उसे देखकर भगवान शिव की प्रेरणा से उस दैत्येंद्र जलंधर से कहने लगे हैं कि हे श्रेष्ठ वीर, तुम्हारे पास इस समय निस्संदेह सारी संपत्ति है, तुम त्रिलोकी के पति भी हो, अतः इसमें आश्चर्य क्या हो सकता है। मणि, रत्नों की राशियां, घोड़े, हाथी आदि समृद्धियां तथा अन्य रत्न हैं, वो सब तुम्हारे घर में सुशोभित हो रहे हैं। हे महावीर, तुमने इंद्र के हाथियों में रत्नभूत ऐरावत को ले लिया है तथा सूर्य का अश्वरत्न उच्चैःश्रवा घोड़ा भी ले लिया है। तुम कल्प वृक्ष भी लेकर आए हो तथा कुबेर की सारी निधियां भी तुम्हारे पास हैं। तुम ब्रह्मा जी का हंस युक्त विमान भी ले आए हो। इस प्रकार हे दैत्येंद्र, पृथ्वी, पाताल तथा स्वर्ग लोक में जो भी उत्तम रत्न हैं वे सब तुम्हारे घर में सुशोभित हो रहे हैं। हे महावीर, गज, अश्व आदि से सुशोभित तुम्हारी इस संपूर्ण समृद्धि को देखता हुआ मैं अति प्रसन्न हुआ हूँ। किंतु हे जलंधर, तुम्हारे घर में सर्वश्रेष्ठ स्त्री रत्न नहीं है, इसलिए तुम विशेष रूप से स्त्री रत्न को लाने का प्रयत्न करो। हे जलंधर, जिसके घर में सभी सुंदर रत्न हो, किंतु यदि स्त्री रत्न ना हो तो वे सब शोभित नहीं होते हैं और निश्चय ही वे सभी रत्न व्यर्थ हो जाते हैं। आज देवऋषि नारद जी के इन वचनों को सुनकर जलंधर दैत्य कहने लगा है कि हे देवऋषि नारद, आपको नमस्कार है। हे महाप्रभु, इस समय वह श्रेष्ठ स्त्री रत्न कहाँ है, मुझे बताइए। हे ब्राह्मण, इस ब्रह्मांड में जहाँ कहीं भी वह स्त्री रत्न है तो मैं उसे वहां से अवश्य ले आऊंगा। ये बिल्कुल सत्य है, सत्य है, इसमें संशय नहीं है। आज जलंधर दैत्य के इन वचनों को सुनकर देवऋषि नारद जी भगवान शिव की प्रेरणा से कहने लगे हैं कि हे जलंधर, अत्यंत मनोहर सर्व समृद्धि संपन्न कैलाश पर्वत पर योगी का रूप धारण किए हुए दिगंबर भगवान शिव शंभु रहते हैं। सुरम्य सभी लक्षणों से संपन्न सर्वांग सुंदरी तथा मनोहर पार्वती नामक उनकी भार्या है। हाव भाव से पूर्ण ऐसा मनोहर रूप अन्यत्र कहीं भी देखने को नहीं मिलता। वह अत्यंत अद्भुत रूप परम योगियों को भी मोहित करने वाला, दर्शन के योग्य तथा संपूर्ण समृद्धियों को प्रदान करने वाला है। हे वीर, हे जलंधर, मैं अपने मन में अनुमान करता हूँ कि स्त्री रत्न से युक्त शिवजी से बढ़कर अन्य कोई भी इस समय तीनों लोकों में समृद्धिशाली नहीं है। पूर्व काल में जिसके अलावा ने समुद्र में डूबकर ब्रह्मा जी ने अपना धैर्य खो दिया था, उससे किसी दूसरी स्त्री की उपमा कैसे की जा सकती है। आज देवऋषि नारद जी ने सब कुछ भगवान शिव की प्रेरणा से जलंधर दैत्य से कहा है। देवऋषि नारद जी इतनी बात कहकर वहां से अंतर्ध्यान हुए हैं।
आज जलंधर दैत्य देवर्षि नारद जी के मुख से पार्वती जी की सुंदरता की प्रशंसा सुनकर काम ज्वर से पीड़ित हो गया। उसके बाद काल के अधीन होने से उसकी बुद्धि नष्ट हो गई और मोह को प्राप्त हो उसने सही के नामक अपने दूत को बुलाया है। उसे आया हुआ देखकर काम से आक्रांत मन वाला वह सागर पुत्र जलंधर उसे समझाकर कहने लगा कि हे दूतों में श्रेष्ठ, हे सभी कार्य सिद्ध करने वाले, तुम कैलाश पर्वत पर जाओ। वहां पर जटा धारण किए हुए, सर्वांग में भस्म लपेटे हुए परम विरक्त तपस्वी और जितेंद्रिय शिव नामक योगी रहता है। हे दूत, उस जटाधारी परम विरक्त योगी शंकर के पास जाकर भय रहित मन से तुम मेरा संदेश कह देना। उन्हें कहना कि हे योगिन, हे दया सिंधु, वन में निवास करने वाले और भूत प्रेत आदि पिशाच आदि से सेवित आपको स्त्री रतन से क्या प्रयोजन है? जब मुझ जैसा सर्वशक्तिमान दैत्य इस धराधाम पर विद्यमान है, तब तुम्हें ऐसा करना उचित नहीं है। अतः तुम अपना स्त्री रतन सभी रत्नों का सेवन करने वाला मुझे दे दो। उसी समय जलंधर दैत्य की आज्ञा मानकर राहु नामक दैत्य आज भगवान शिव के पास पहुंचा है और वहां जाकर भगवान शिव से कहने लगा है कि हे त्रिलोकी के स्वामी रत्नेश्वर, जलंधर की आज्ञा सुनो। शमशान निवासी हाड़ों की माला पहने हे दिगंबर, तुमको हिमालय की बेटी ऐसी सुंदर स्त्री किस कारण से मिली है? मैं रत्नों का स्वामी हूँ, वह स्त्रियों में रत्न मेरे ही योग्य है। अतः तुम पार्वती को मुझे सौंप दो, क्योंकि मैं सब रत्नों का स्वामी हूँ। वह स्त्रियों में रत्न मेरे ही योग्य है, वह तुम्हारे योग्य कदापि नहीं है। इतनी कथा सुनाकर देवर्षि नारद जी राजा पृथु से कहने लगे हैं कि हे राजन, राहु के ऐसा कहते ही महादेव भगवान जी की भ्रुकुटी से भयंकर जैसा एक पुरुष पैदा हो गया। सिंह के समान जिसका मुख है, लपलपाती जीभ है, नेत्रों में ज्वाला है, ऊपर को केश है, सूखा शरीर है। ऐसे वह दूसरा नरसिंह लगता था। जब वह राहु को पकड़कर खाने लगा, तब उसी समय भगवान शिव ने इसका निषेध किया है कि वह मारने योग्य नहीं है। भगवान शिव ने कहा है कि ये दूत है और पराधीन है, इसको छोड़ दो। आज भगवान भोलेनाथ जी के इन धर्मयुक्त वचनों को सुनकर वह पुरुष जो कि राहु को खाने लगा था, उसी समय उसने राहु को आकाश में छोड़ दिया। फिर महादेव भगवान जी की उस पुरुष ने प्रार्थना की है कि हे देव देव, हे महादेव, हे करुणाकर, हे शंकर, हे शरणागत वत्सल, आपने मेरे भक्ष्य को छुड़ा दिया। हे स्वामिन, इस समय मुझको भूख कष्ट दे रही है, मैं भूख से अत्यंत दुर्बल हो गया हूँ। हे देवेश, हे प्रभु, मेरा क्या भक्ष्य है, मैं किसे खाऊं, उसे मुझे बता दीजिए। आज भगवान शिव कहने लगे हैं कि यदि तुम्हें भूख लगी है और तुम भूख से व्याकुल हो रहे हो तो तुम शीघ्र ही अपने हाथों और पैरों के मांस का भक्षण करो। अपने हाथों और पैरों के मांस को तुम खा जाओ। आज भगवान शिव के ऐसा कहते ही वह पुरुष अपने हाथों और पैरों का मांस भक्षण करने लगा है। जब केवल सिर मात्र शेष रह गया, तब सिर मात्र शेष देखकर वे भगवान सदाशिव उस पर बहुत प्रसन्न होकर आश्चर्यचकित होकर उस भयंकर कर्म वाले पुरुष से कहने लगे हैं कि हे महागण, मेरी आज्ञा का पालन करने वाले तुम धन्य हो। हे सत्तम, मैं तुम्हारे इस कर्म से अत्यंत ही प्रसन्न हूँ। आज से तुम्हारा नाम कीर्तिमुख प्रसिद्ध होगा। तुम महावीर और सभी दुष्टों के लिए भयंकर महागण होकर मेरे द्वारपाल बनो। तुम मेरे अत्यंत प्रिय हो और मेरे भक्तजन मेरी अर्चना के समय तुम्हारी भी पूजा किया करेंगे। जो लोग तुम्हारी पूजा नहीं करेंगे वे मुझे भी प्रिय नहीं होंगे। आज भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी से ऐसा वरदान प्राप्त करके वह पुरुष अत्यंत प्रसन्न हो गया और उसी समय से वह कीर्तिमुख भगवान शिव के द्वार पर रहने लगा है। इतनी कथा सुनाकर देवऋषि नारद जी कहने लगे हैं कि हे राजन, भगवान शिव की पूजा के समय उस गण की विशेष रूप से पूजा करनी चाहिए। जो पहले उसकी पूजा नहीं करते हैं उनकी पूजा व्यर्थ हो जाती है। तो यहीं पर कार्तिक मास महात्म्य के 13वें अध्याय की कथा का विश्राम होता है। इससे आगे की कथा आप अगले भाग में सुन पाएंगे। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से कार्तिक मास महात्म्य के 13वें अध्याय की कथा को आपने आज सुना है। अगर आपके मन में भगवान की भक्ति से संबंधित कोई प्रश्न हो तो आप कभी भी फोन करके आप हमसे वो प्रश्न पूछ सकते हैं। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की कार्तिक मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। महालक्ष्मी माँ का सदा के लिए आपके घर में वास हो, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय देवऋषि नारद जी की, जय तुलसी माता की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।